Good morning friends, this is Ajay. Welcome to ajay blog lover channel. Ajay blog lover channel में आपका स्वागत है। आज जो हम टॉपिक उठाने वाले हैं वो है long term wealth creation. Basically जो भी बिलियनियर्स है वो हमेशा यही बोलते हैं कि हम जो आज बिलियनियर बने, हम जो crorepati बने, वो long term wealth create करके ही बने हैं। मान लेते हैं बात उनकी, ठीक है ना। हालांकि सारे बिलियनियर दोगले होते हैं, ठीक है ना, फिर भी चलो उनकी बात मान लेते हैं। हमको क्या जा रहा है, हमारा तो हमारा टॉपिक जो है उस पर बात करते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ दोस्तों, आज का जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। मैं हमेशा अपना हंड्रेड परसेंट देता हूँ, लेकिन गाइस जस्ट कि मैं कोई एक नॉर्मल गजट करके शूट कर रहा हूँ, ठीक है ना, कोई फैंसी ग्राफिक्स वगैरह नहीं, तो इसका मतलब ये नहीं कि मेरे व्यूज़ ज़्यादा नहीं तो इसका मतलब मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करना। Guys please subscribe if you want a genuine content, if you want to support a genuine trend. जो आप ट्रेंड सेट करोगे, अगर आप ये ट्रेंड सेट करते हो कि आपको सिर्फ जेन्युइन कंटेंट चाहिए, आपको ग्राफिक्स वगैरह नहीं चाहिए, तो वही ट्रेंड मार्केट में चल पड़ेगा दोस्तों। लेकिन अगर आपको वही चाहिए कि धूम धड़ाका वाला थंबनेल देख के अगर आपको देखना है तो वही ट्रेंड जो आप सेट करोगे वही चलेगा, ठीक है ना। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा देर नहीं लगाते। तो दोस्तों मैं एक risk managment का आई हूँ, ठीक है ना। मैं risk managment इंडस्ट्री से बिलोंग करता हूँ, इसीलिए आपने हर मेरी वीडियो में देखा होगा कि मैं रिस्क को बहुत ज़्यादा डीपली एनालिसिस करता हूँ। और वो जो मेरा प्रोफेशन है दोस्तों, वो मेरा इसमें काफ़ी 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 काम आता है, ठीक है ना। तो मैं कुछ भी करता हूँ, X Y Z stock market कुछ भी, you know, तो मैं उसमें रिस्क एंड रिवार्ड रेशियो लाता ही लाता हूँ, ठीक है ना। वो मेरा <laughs> उसूल है, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वो आज वही सारी चीज़ें मैंने जितने भी मेरे पहले यूट्यूब चैनल्स में, यूट्यूब वीडियोस में मैंने जो भी बोला आपको, उन सारी चीज़ों को मैं जब भी आपको कोई ओपिनियन देता हूँ उनको मैं समाहित करता हूँ, ठीक है ना, उनको मैं इंक्लूड करता हूँ, उसके बाद ही मैं कुछ निकाल के आपको देता हूँ, ठीक है ना। तो आज का जो है, सॉरी गाइस, तो आज का जो टॉपिक है वो long term wealth creation में दो स्टॉक मैंने चूज़ किए हैं दोस्तों। पहला है आपका asian paint इंडस्ट्री, राइट। तो मैं सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि asian paint इंडस्ट्री को मैंने क्यों चूज़ किया, तो आपको ये देखना पड़ेगा दोस्तों कि मैंने क्यों चूज़ किया। फर्स्ट रीज़न, एक तो asian paint की मोनोपोली है। अगर आपने अगर उसका बिजनेस मॉडल देखा है तो दोस्तों, सॉरी मेरे को जुकाम हो रहा है थोड़ा सा, या मौसम ऐसा ही है। तो asian paint का जो आपने मार्केट प्रेजेंस देखी होगी वो फिफ्टी परसेंट इंडियन मार्केट उसने कैप्चर कर रखा है। और आज भी जब भी घर में अगर आपको किसी भी अपनी फैमिली मेम्बर से कुछ बोलना था, मुझे कुछ करवाना कलर वगैरह, तो हर घर की रौनक बढ़ानी हो, दीवारों को जब सजाना हो, ना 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 ना, एयर नेरोलेक नहीं, वो सिर्फ एड है, ठीक है ना। रियलिटी है asian paint, <laughs> ठीक है ना। आज भी कहीं पे बोलता है कि पेंट करवाना है, पेंटर खुद बोलता है asian paint ले लीजिए, अगर आपका बजट का कोई दिक्कत नहीं है तो asian paint लेने का, ठीक है ना, क्योंकि मार्केट में asian paint की मोनोपोली है। लेकिन ये एक रीज़न है जो जस्टिफाई नहीं करता है किसी भी बाइंग को लेके। तो दूसरा रीज़न क्या होता है, दूसरा रीज़न ये होता है कि asian paint का जो प्रेजेंस है वो कितनी कंट्रीज़ में, इंडिया के बाहर भी उसका प्रेजेंस है। ऐसा नहीं कि सिर्फ इंडिया से, इंडिया में बहुत ज़्यादा है उसका प्रेजेंस, लेकिन बाहर भी है और बाहर धीरे धीरे वो ज़्यादा एस्टेब्लिश हो जा रहा है। छोटी छोटी कंट्रीज़ में है, लेकिन धीरे धीरे यूएस वगैरह वेस्टर्न कंट्रीज़ में भी आएगा, जिस तरीके से हमारे जो रिश्ते हैं वो अच्छे हो रहे हैं वेस्टर्न कंट्रीज़ से, ठीक है ना। तो काफ़ी ज़्यादा फर्दर स्कोप भी है। तीसरी बात ये है कि काफ़ी बीटन स्टॉक है। हालांकि एक डिस्क्लेमर दे दूँ, अभी भी ये ओवर वैल्यूड है। अगर आप इसके वैल्यूएशन अगर चेक करें, ठीक है ना, जो करंट इसका जो पी रेशियो वगैरह जो भी है वो ज़्यादा ही है, लेकिन ये इतना स्ट्रॉन्ग स्टॉक है कि ओवर वैल्यूड पे भी और ज़्यादा ओवर वैल्यूड होता जाता है, राइट। तो बस इसकी अगर कहीं एक रिस्क है तो वो एक यही रिस्क है, ओवर वैल्यूड, इसके अलावा और कोई रिस्क नहीं है, बस यही रिस्क है, ठीक है ना। तो coming to the next point, तो दूसरी बात, इसके जो आप रिजल्ट्स देखोगे बहुत शानदार, कंटिन्यूस ग्रोथ, ऐसा लगता ही नहीं, ऐसा मतलब लग रहा है मक्खन की तरह ऊपर जा रहा है। बस अभी बीच में Crude oil के चक्कर में थोड़ा सा इसने अपना आपा खोया है, <laughs> ठीक है ना, वो सबने खोया है, उसने नहीं खोया, ठीक है ना। तो जो Crude oil तो नीचे जा रहा है, क्योंकि Crude oil हमेशा तो ऊपर रहने वाला है नहीं, ठीक है ना। जितना वर्स्ट देखना था Crude oil ने वो देख लिया है। मैंने अपने वीडियोस में टारगेट्स दिए हैं Crude oil के। अगर आपने सब्सक्राइब किया है मेरा चैनल तो और you know bell icon hit किया और सब्सक्राइब ऑल किया है तो आपको सारी एक्टिविटी जो भी मेरी यूट्यूब पे अपलोड होंगे वो आपको सबसे पहले पता चल गए होंगे। आपने वीडियो देख के आप बाई भी कर लिया होगा जो भी आपको trading करनी है। तो Crude oil दोस्तों मैंने बोला है नब्बे डॉलर बैरल, ठीक है ना। तो जितना वो नीचे जाएगा, जितना नब्बे के नीचे सस्टेन करेगा, उतना ही asian paint और एविएशन इंडस्ट्री जो चरमरा गई थी, अभी देखा आपने, मैं कल मेरा अपना इंडिगो का अभी मैंने एक पंद्रह बीस दिन पहले देखा था, यहाँ से you know Bangalore से जयपुर के लिए फ़्लाइट थी नाइन थाउजेंड रुपये की, अभी हो गई फाइव थाउजेंड रुपीज़ की। तो ये इतना फ़र्क पड़ता है देखो हमारे यहाँ इंडिया में Crude oil का, ठीक है ना। कहाँ मतलब प्राइसिंग है ना ज़मीन से आसमान तक चली जाती है Crude oil की जगह। तो Crude oil जब नीचे आएगा दोस्तों तो asian paint का बिजनेस वापस से उसी रफ्तार से भागेगा। मुझे लगता है और ज़्यादा डिमांड आएगी अब asian paint में, ठीक है ना, क्योंकि एक जैसे कोविड में होता है ना, डिमांड सिकुड़ गई थी फिर एकदम से फूटी, you know, वैसे ही asian paint में होने वाला है दोस्तों। तो ये उछाल मारने वाला और इसका टारगेट आप मान के चलिए दस हज़ार प्लस होगा long term investment में, अगर आप तीन साल से चार साल, तीन से पाँच का जो होराइजन है अगर वो है तो, ठीक है ना। तो इसमें काफ़ी अच्छा खासा मुनाफा मिलेगा आपको। बट ये एक बात इसमें दोस्तों, मैंने जैसे बोला कि मैं risk managment वाला आया हूँ, तो मुझे लगता है जब आप क्वांटिटी ज़्यादा रखते हैं और एम्बिशन कम रखते हैं, मतलब क्वांटिटी ज़्यादा रखते हैं और प्रॉफिट का मार्जिन कम रखते हैं, तो उसमें रिस्क आपकी कम हो जाती है। समझ रहे हैं ना मेरी बात? अगर मैं आपको बोलूँ कि आप एक लाख रुपए लगा के अगर आप सोचेंगे पाँच साल में crorepati बन जाएंगे, तो वो एक रिस्क हो जाती है, ठीक है ना। वो जब तक आप वहाँ तक पहुँचते नहीं हो तब तक बहुत ज़्यादा लॉस खाते तो तीस के वो तीस के आसपास आया, तीस से फिर तीस लाख से फिर पंद्रह हो गए, फिर पंद्रह से वापस तीस हो गए, उसमें बहुत लॉस हो जाता है आपको।
ठीक है ना। लेकिन अगर मैं वही बोलूँ कि अगर एक लाख की जगह आप अगर पास आपके पास पैसा है तो तीस लाख लगाइए ना, तीस लाख लगाएंगे तो शॉर्ट शॉर्ट crorepati हो जाएंगे, ठीक है ना। लेकिन पैसे की भी बात होती है, अगर जिसके पास पैसा है तो मुझे लगता है उनको क्वांटिटी ज़्यादा लेनी चाहिए, ठीक है ना। और आपको जो रिवार्ड का रेशियो है वो कम रखना चाहिए, ठीक है ना। जैसे अगर मान लो आपके पास एक लाख रुपए हैं, ठीक है ना, अगर कोई पचास हज़ार ही लगा रहा है तो वो फिर रिटर्न के लिए पाँच परसेंट देखेगा या तीन परसेंट देखेगा, लेकिन अगर आप एक लाख लगा रहे हो तो आप दो परसेंट में भी संतुष्ट हो जाओगे, तो वहाँ पे रिस्क आपकी कम हो गई, ठीक है, सेफ्टी ज़्यादा बढ़ गई, मुनाफा भी बढ़ गया, रिस्क भी कम हो गई, सब कुछ हो गया ना। तो उसी तरीके से asian paint में आप जितना लगा सकते हो, जितनी आपकी एपिटी बनती है, ठीक है ना। मेरा ओपिनियन है, आपकी इच्छा है आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। educational पर्पज़ के हिसाब से मैं सिर्फ अपना ओपिनियन दे रहा हूँ। मतलब अगर आपको इसकी अगर एनालिसिस अच्छी लगे asian paint की जो मैंने बताया है, ठीक है, मुझे सब कुछ सही लग रहा है, तो मुझे लगता है कि अगर मैं डिस्क्लेमर है कि मैं जितना मेरे पास अपेटी होगी मैं उतना सब कुछ उसमें डाल दूंगा, ठीक है ना। अब बात ही दूसरी बात bajaj finance की, तो bajaj finance N B F C है, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी होती है, जिन लोगों को पता नहीं बता देता हूँ। तो बैंक और एन बी एफ सी, तो बैंक ज़्यादा सिक्योर होते हैं, एन बी एफ सी कम सिक्योर होते हैं। फॉरगेट अबाउट प्राइवेट और government bank, bank is always better than N B F C, ठीक है। क्योंकि क्या होता है, जब बैंक लोन देने के लिए मना कर देता है तो एन बी एफ सी देती है आपको अच्छा खासा लोन, बड़ा लोन देती है और हाई इंटरेस्ट रेट पे। यही उनका बिजनेस होता है। जो जो भी रिजेक्शन खाए होते हैं बैंक से वो जाते हैं एन बी एफ सी के पास। कुछ लोग सीधे एन बी एफ सी के पास भी जाते हैं क्योंकि उनको सीधा ही बड़ा अमाउंट चाहिए होता है जो बैंक नॉर्मली अलाउ नहीं करते हैं। जैसे अगर मान लो आप फ्लैट खरीदने जा रहे हैं या हाउस खरीदने जा रहे हैं, ठीक है ना, तो कोई अगर बड़े बिल्डर्स हैं तो वो नाइन्टी फाइव परसेंट भी आपको लोन दे देते हैं अगर आप bajaj finance के थ्रू जाते हैं। लेकिन ये चीज़ एस बी आई और दूसरे बैंक्स में पॉसिबल नहीं होता है। तो आप मॉडल तो समझ गए एन बी एफ सी का क्या है, ठीक है ना, उधार देने का, you know, मतलब कम डॉक्यूमेंट्स में उधार देने का, you know, तो ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स वहाँ जाते हैं, ठीक है ना। तो अब ये बोलोगे ये तो एक अनहेल्दी बिजनेस हो गया, बिल्कुल अनहेल्दी बिजनेस हो गया। लेकिन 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 यहाँ पे एक bajaj finance है, वो एक ब्रांड है, ब्रांड को ढलने में टाइम नहीं लगता है, लेकिन फिर भी देखो अभी जो एन बी एफ सी के कांड हुए, डी एच एफ एल वगैरह ये हुए, उससे bajaj finance को कोई फ़र्क नहीं पड़ा। इनफैक्ट फ़ायदा हुआ। क्या फ़ायदा हुआ है कि bajaj finance का सारा कंपटीशन साफ़ हो गया, पूरा सुपड़ा साफ़ हो गया। अब bajaj finance का कोई भी कंपटीटर नहीं है ढंग का, ठीक है ना। तो जितने कांड आएंगे ना उतने ज़्यादा bajaj finance को फ़ायदा होने वाला है। तो bajaj finance में कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। वो भी एक asian paint की तरह थोड़ा सा ओवर वैल्यूड है, लेकिन उसकी मोनोपोली है एन बी एफ सी मार्केट में, ठीक है ना। तो वो जा नहीं सकता मार्केट से, क्योंकि अगर वो मार्केट से गया ना एन बी एफ सी, तो फिर एन बी एफ सी नहीं बचा इंडिया में, एन बी एफ सी सेक्टर ही ख़त्म, ठीक है ना, वो जाएंगे नहीं। तो वो दस हज़ार तो आप मान के चलिए दोस्तों, ठीक है ना, ईजी वे में दो से तीन साल के। तो ये जो दो है मुझे लगता है कि बहुत ही शानदार है, ठीक है ना। आपको अगर आपको अपने इन्वेस्टमेंट को ग्रो करना है, जो अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है दोस्तों, क्योंकि अभी बैंकों में पैसा रोक के तो अपने आप को मतलब कुल्हाड़ी मारने वाली बात है, ठीक है ना। क्या एफ डी पाँच परसेंट क्या क्या मिलेगा। तो दोस्तों म्यूचुअल फंड में जाने का कोई नहीं, म्यूचुअल फंड अपना पैसा खाते हैं, वो भी इन्हीं में लगाते हैं अच्छे खासे में, ठीक है ना। तो दोस्तों थोड़ा सा नॉलेज लीजिए और ख़ुद ही <clears throat> जो मैंने बताया, अगर एक बार इसका एनालिसिस कीजिए, अगर आपको अच्छा लगता है तो करिए, नहीं लगता है तो नहीं करिए, ठीक है ना। तो ये जो है ये आज की मेरे दो जो टॉपिक थे, ठीक है, वो मैंने कवर किए हैं, ठीक है ना। और दोस्तों जाते जाते मैं आपको कुछ चीज़ बताना चाहता हूँ। दोस्तों हमेशा ध्यान रखिए जब भी आप कोई इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है ना, मेरा ओपिनियन ले रहे हैं या अपना ओपिनियन जो भी बना रहे हैं वो सिर्फ अपना ही ओपिनियन हो, ठीक है ना। किसी भी financial adviser, देखो जब भी कोई धंधे वाला घुसता है ना आपको एडवाइस देने, वहाँ जब भी कहीं धंधे वाली बात आ जाती है ना दोस्तों, तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है ना। वो अपने धंधे पे ज़्यादा फोकस करता है रादर देन दूसरों को हेल्प करने के बजाय, क्योंकि देखो धंधा सबसे ऊपर होता है, मैंने देखा है। और स्पेशली जब इस इस सेक्टर में जब आप बात करो जहाँ दस में से नौ लोग फ्रॉड होते हैं, तो ऐसा काम क्यों करने का, जब आपके पास गूगल है, यूट्यूब है, न जाने क्या क्या चीज़ें जहाँ से आप बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हो बैठे बैठे घर पे एक मोबाइल पे। मैं देखो ना यहाँ वीडियो शूट कर रहा हूँ, <laughs> ठीक ना, तो वो करिए, आप लोगों से बात करिए, कम्युनिटी बनाइए, वो करिए, बट ये ये एडवाइज़र वाला काम ना करिए, नो नो। और हमेशा रिस्क और रिवार्ड रेशो को हमेशा देखिए, कुछ भी करिए, स्टॉक में करिए, एस I P में करिए, म्यूचुअल फंड में करिए, प्रॉपर्टी में करिए, कहीं पे भी करिए, risk managment हमेशा आपको आना चाहिए, कैसे क्या करना है, risk to reward ratio, recession आ रहा है तो रिसेशन में क्या करना है, सब कुछ आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो बेस्ट बाय नाउ स्टॉक जो आपको मेरे हिसाब से जो है वो है ये आपके asian paint और आपका bajaj finance, ठीक है ना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, ठीक है ना। मे बी मैं फर्दर अभी आज ही या कल कुछ और वीडियोस अपलोड करूँगा, लेकिन आपको उसके लिए सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तभी आपको पता चलेगा। मैं सबको जा जा के बताने वाला नहीं कि आज मैंने अपलोड किया है, ठीक है ना। तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने से आपको पता नहीं चलेगा, सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आएगा, उस पर ऑल करोगे तभी जाके आपको सारे जो भी नोटिफिकेशन है वो आएंगे। तब तक के लिए this is Ajay signing off.